आप देख रहे हैं crimeindianews, खबर के अंदर का सच। हम आप पर हुए जुल्म का करेंगे खुलासा।
हर महीने गैस सिलेंडर पर सब्सिडी घटती दिख रही है। भले ही इसमें कई तकनीकी बातें शामिल हो, किंतु यह गरीब नागरिकों को प्रभावित कर रहा है। गैस सिलेंडर की कीमतें एक दशक से अधिक समय से बढ़ रही हो। आमतौर पर 10 वर्ष पूर्व 400 रुपये, अभी जो सिलेंडर उपलब्ध है वह 600 से 700 रुपये में उपलब्ध हो रहे हैं। विशेष रूप से सब्सिडी के बीच अंतर कम या ज़्यादा जिलेवार है। दिसंबर के महीने में 705 रुपये में गैस सिलेंडर उपलब्ध है। इस पर सब्सिडी 125 रुपये दिए जाते हैं, किंतु जो सिलेंडर गरीबों को मिलता है वह सस्ता नहीं है। वर्तमान में bhandara जिले में 2,95,843 गैस सिलेंडर धारक है। जिले में 22 गैस वितरक धारक है। खाते से जुड़े लाभार्थियों को सब्सिडी के नाम पर छलावा किया जा रहा है। सब्सिडी के नाम पर बहुत कम राशि जमा की जा रही है। दिसंबर में सिलेंडर की कीमतें बढ़ गई है, लेकिन सब्सिडी 100 रुपए के अंदर ही डाली जाती है। सिलेंडर की कीमत वरिष्ठ स्तर पर निर्धारित की जाती है। इसमें वह भी राशि शामिल है जब तक सिलेंडर ग्राहक के घर तक नहीं पहुंचाया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। सिलेंडर की होम डिलीवरी करने वाले अतिरिक्त पैसे मांगते हैं। राशि 10 से 20 रुपए तक होती है। राशि गैस धारकों के लिए एक जुर्माना है। यह प्रकार ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक दिखाई दे रहा है।
BS crime India news के साथ जुड़े रहने के लिए YouTube, website, Twitter, Facebook, Instagram पर वीडियो देख लाइक, कमेंट और शेयर करें। साथ ही YouTube channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें और Google play store से bscrimeindianews.com के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रोजाना ताजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे।